नमस्कार भगवांजी.com की और से आप सबी का हादिक स्वागत एवं अभिनंदन आएए आने वाले महा उत्सव अक्षेत रित्या के बारे में कुछ बाते करें अक्षेत रित्या को श्वेम सिद्ध मुर्त बाना जाता है इस दिन शूर्य और चंद्रमा अपने कुछ चितम राशिय में भिरासते हैं अक्षेत रित्या अपने नाम के अनुसार अक्षे फल परदान करने वाली है अक्षेत रित्या के बारे में यह मान लेता है कि इस दिन जो भी कारी किया जाता है उसमें सफलता उन्नती प्राप्त होती है इस दिन किया गया शुपकारी अक्षे फल दाई होता है कहते हैं बैसाग के समान कोई मास नहीं सत्युक के जैसा कोई यूग नहीं वेद के बराबर कोई सास्त्र नहीं कंगा के जैसा कोई तिर्थ नहीं और अक्षे दृतिया समान फलदाई कोई तिथी नहीं। इसका विवरण विष्णु पुराण, मत्सि पुराण, नारत पुराण तथा भविष्च पुराण में प्राप्त होता है। इस दिन शुर्योदय से पहले उठकर श्रान आधी कर जब, दान, तरपन, स्वध्याय करना शुब एवं अक्षे फलदाई माना गया है। इस तिथी के शुब कर्मों का कभी छे नहीं होता। अविष्च पुराण के अनुसार सत्युग, त्रितायुग एवं कल्युग का आरम इसी तिथी से हुआ है। भगवान विष्णों के छटे अवतार भगवान परशुराम का जनम दिन भी इसी दिन का है। इसी दिन भगवान बद्री नारेन के कपाट भग्तों के लिए दर जाने में हुए पापों का बोज हलका होता है। मृत्य के बाद जब प्रानी अन्ने लोकों में जाता है तो इसे इस दान के प्रभाव से हर लोक में सुख और उने म distractions में मनुश्रीयों में आने पर भौतिक सुख और वैभव प्राप्त हूता है। पावन नदी में श्टान कर इस दिन श्वन भूमी पंखा जल चाता वस्त्र आदिदान करने की अपनी विशेश वहिमा है जौक का दान श्वन दान के समान बताया गया है इस दिन बिना बंचांग बूर्त देखे श्वन रजत अभूशन संपत्ति आदि की खरित की जा सकती है भगवान विश्णु का पूजन सेस्तरार्चन अभिशिक आदिकर के इश्वर की विशेश क्रिवा प्राप्त की जा सकती है शी लक्ष्मी जी कुबेर जी की पूजा भी धनारजन व्यापार लाब संपति लाब के लिए विद्वान आचार द्वारा करवाने पर अत्तिन लाब प्राप्त होता है भाग्य हीनी वेक्ति भी अक्षेट रितिया के अफसर पर अपने सामर्थ के अनुसार पूजन दान तरपन करता है तो उसकी दिर्दता दूर होती है और भाग्योदे हो जाता है दुरुभाग्य को सौभाग्य में परिवर्तित करने वाला यह सर्वस्रिष्ट दिन है आप के हर धर्म दान पूजन आदी में आपके सहयोग के लिए सदेव तत्पर है भगवांजी.com नमस्कार